तो दोस्तों, जब हम करेले की सब्जी का नाम सुनते हैं ना तो मुंह कड़वा हो जाता है कि कौन खाएगा करेले की सब्जी, बहुत ही कड़वी लगती है। पर इनके फायदे जब जान जाएंगे ना तो आप करेले की सब्जी जरूर खाएंगे। और आज मैं ये ट्रिक बताने वाली हूँ कि किस तरीके से करेले बनाएंगे तो कड़वे नहीं लगेंगे। Namaskar doston, mamtakirasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ करेले की बहुत ही टेस्टी सब्जी। ये recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, share करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें। तो यहाँ पे मैंने लिए हैं आधे किलो करेले और इसे बहुत अच्छे से वॉश कर लिया है। करेले नरम लीजिएगा और ताजे लीजिएगा ताकि उसमें बीज वगैरह ज्यादा ना हो। आप देख पा रहे होंगे इस तरीके से थोड़ा सा मैंने नाइफ को तिरछा करके काटा है तो करेले का जो पीस निकल रहा है वो बहुत ही अच्छा दिख रहा है। तो आप भी इस तरीके से कट कर सकते हैं करेले को। तो दोनों साइडों का जो एक्स्ट्रा है उसे निकाल देंगे और इस तरीके से सारे करेले को कट कर लेंगे। अब मैं इसे एक बाउल में डाल लूंगी। तो यहाँ पे देखिए बाउल में हमने डाल लिया है और अब इसके ऊपर से डालेंगे छोटे चम्मच से एक चम्मच नमक, यानी वन टीस्पून नमक डाल देंगे और उसे इस तरीके से हम अच्छे से मिला लेंगे। आप चाहें तो हाथों से भी मिला सकते हैं। करेले को कड़वा नहीं बनाना है, पर करेले का इतना पानी भी नहीं निकाल देना है कि इसमें जो विटामिन्स वगैरह हैं वो भी निकल जाएं। हल्की कड़वाहट तो करेले की सब्जी में रहनी ही चाहिए। तो इसके लिए एक मसाला तैयार करते हैं। एक चम्मच साबुत धनिया, हाफ टी स्पून मैंने ले लिया है सौंफ, कलौंजी बहुत थोड़ा सा लीजिएगा। उसके बाद हाफ टी स्पून राई और अजवाइन भी मैंने बहुत थोड़ा सा लिया है, हाफ टी स्पून जीरा। इन सारे मसालों को हम इस तरीके से इमाम दस्ते में डाल के दरदरा कर लेंगे। इस मसाले को डालेंगे ना तो एकदम अलग सी खुशबू आएगी करेले की सब्जी में और खाने में उसका फ्लेवर तो लाजवाब होगा ही। इसे एक साइड में रख लेते हैं और प्याज वगैरह भी मैंने कट कर लिया है और करेले को इस तरीके से छोड़े हुए भी बीस मिनट हो गए। तो अब हम इसे इस तरीके से निचोड़ लेंगे। इसके नीचे बहुत सारा पानी आ जाता है क्योंकि हमने नमक का यूज किया था। और ये देखिए इस तरीके से सारे पानी को हम निकाल लेंगे और करेलों को निचोड़ के हम एक साइड में रखते जाएंगे। तो आप देख पा रहे होंगे इसी तरीके से सारे करेलों को निचोड़ लीजिएगा अच्छे से। इसे पानी वगैरह से नहीं धोना है क्योंकि करेलों को कट करने के पहले ही आप इसे अच्छे से वॉश कर लें तो पानी से धोने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। और आप देखिए इस तरीके से मैंने सारे करेलों को निचोड़ के रख लिया है अलग बर्तन में। और आप बर्तन में देख पा रहे होंगे कि पानी दिख रहा है करेलों का। ये देखिए थोड़े से बीज वगैरह हैं, आप चाहें तो इसमें डाल सकते हैं, नहीं तो उसे फेंक सकते हैं। ये देखिए इसे फेंक दूंगी मैं। और जो करेला हमारे पास है उसमें बीज वगैरह ज़्यादा नहीं है। आप बीज वाले करेले ले रहे हैं तो बीज निकाल दें या फिर रखना चाहते हैं तो रख भी सकते हैं बीज को। अब हम लेंगे कढ़ाई। कढ़ाई मोटे तले की लीजिएगा। इसमें डालेंगे टू टी स्पून ऑयल और ऑयल को अच्छे से गर्म करेंगे क्योंकि ये सरसों का तेल है। उसके बाद मैंने गैस की फ्लेम बंद कर ली और दोबारा से गैस की फ्लेम जला के तेल को गर्म किया और यहाँ पे करेलों को डाल दिया है। आप देख पा रहे होंगे सबसे पहले करेलों को इस तरीके से fry करेंगे।
आप करेलों को डीप fry करके यानी तल के भी बना सकते हैं, पर हेल्थ कॉन्शियस है तो इसी तरीके से बनाइएगा। थोड़ा सा तेल डालिएगा, थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है, पर इस तरीके से गैस की फ्लेम को मीडियम करके और इसे ढक के इस तरीके से fry करिएगा। मैं यहाँ पे नमक इसलिए नहीं डाल रही हूँ कि मैंने करेले में पहले ही नमक डाला था, तो इसमें पानी निचोड़ने के बाद भी हल्का फुल्का नमक तो रह ही जाता है। इस तरीके से करेले को मैं थोड़ी थोड़ी देर बाद चेक करते रह रही हूँ और आप देख पा रहे होंगे ये भुनते जा रहे हैं और बहुत अच्छा सा कलर भी इस पर आता जा रहा है। ये देखिए, इसी तरीके से मैं सारे करेले को अच्छे से भून लूँगी और ये देखिए अब ये अच्छे से कुक हो चुके हैं तो मैं इन्हें अलग बर्तन में निकाल लूँगी। तो दोस्तों यहाँ पे हमने सारे करेले को निकाल लिया है और बस उसी कढ़ाई में मैंने फिर से तेल डाला है सरसों का। तो यहाँ पे वन टीस्पून ऑयल डाल दिया है मैंने और जैसे ही गर्म हो गया है तो जो हमने मसाला दरदरा कूट के रखा था उसे डाल दिया है। गैस की फ्लेम को कम रखिएगा, मसाले जलने ना पाए। उसके बाद थोड़ा सा हींग डाल दिया है मैंने और हींग डालने के बाद हम डालेंगे इसमें लहसुन। ये देखिए तो 10 से 15 कलियां लहसुन की मैंने छील के कट करके रखी थी, उसे डाल दिया है। और उसके बाद हल्का सा एक बार इस तरीके से चलाएंगे और उसके बाद लंबे स्लाइस में कटी हुई प्याज हमने कट करके रखी है उसे डाल दिया है। इसे डालने के बाद हम चलाते हुए भून लेंगे। प्याज का कलर यहाँ पे चेंज नहीं करना है, बस हल्का सा जैसे ही प्याज भुन जाए वैसे हम आगे का प्रोसेस शुरू कर देंगे। तो आप देख पा रहे होंगे दोस्तों कि मैं प्याज को बराबर चलाते रह रही हूँ क्योंकि मैंने बहुत सारे तेल का यूज़ नहीं किया है। इस सब्जी को इस इस तरीके से बनाया है कि अगर आपको कम तेल खाना पसंद है तो कम तेल में भी आप ये सब्जी बना सकें और ये सब्जी बिल्कुल कड़वी ना लगे। लास्ट में हम ऐसी चीज़ डालेंगे दोस्तों इस सब्जी में जिससे ये सब्जी कड़वी नहीं लगेगी। तो आप लास्ट तक हमारी रेसिपी को देखते रहिएगा और बने रहिएगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि प्याज भी हमारा भुन चुका है। तो अब इसमें मैं थोड़े से मसाले का यूज़ करूंगी। तो थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे। उसके बाद हम डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर। हमने मिर्च का यूज करेलों में नहीं किया था तो यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। थोड़ा सा ही नमक डालेंगे, बहुत ज़्यादा नमक मत डालिएगा क्योंकि करेलों में पहले भी हमने नमक डाला है। एक पिंच या दो पिंच हम गरम मसाला डाल देते हैं और एक चम्मच यानी वन टेबल स्पून पानी डालेंगे ताकि हमारे मसाले जले नहीं। और इस तरीके से इसे चलाते हुए एक मिनट तक भुनेंगे। गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल लो पे रखेंगे और मसालों को इसी तरीके से भून लेंगे। तो यहाँ पे देखिए जो हमारे मसाले हैं हल्के से भुन चुके हैं, आप देख पा रहे होंगे। इसके बाद हम डालेंगे दो टमाटर की प्यूरी, यानी दो टमाटर था उसका पेस्ट बना के हमने रख लिया था, उसे ऐड कर लिया है और इसे डाल के अच्छे से मिला लेंगे और इसे ढक के लो फ्लेम पे दो मिनट तक पकने देंगे। नमक और मसालों का यूज़ हमने पहले ही कर लिया है। दो मिनट के बाद ही चेक करने पे तो देखिए यहाँ पे जो हमारी टमाटर की प्यूरी है अच्छे से भुन चुकी है और अब ये जो हमारा मसाला है करेले का बिल्कुल परफेक्ट तैयार है। ये देखिए, तो अब हमने जो भुने हुए पकाए हुए करेले रखे हैं उसे डाल देंगे।
ये देखिए यहाँ पे हमने डाल दिया है और डाल के इसे अच्छे से मिला लेना है, यानी मसालों में, टमाटर में, सारी चीज़ों में अच्छे से मिलाएंगे। टमाटर डालने से जो करेले का कड़वापन है वो निकल जाता है और करेला बहुत ही टेस्टी लगता है। तो दोस्तों करेला जो है ब्लड प्यूरिफाई है, तो आप इसे ज़रूर खाइएगा। ये शुगर के रोगियों के लिए भी बहुत ही अच्छा है। तो ये देखिए करेले को हमने अच्छे से मिला लिया है, आप देख पा रहे होंगे। ये देखिए, और मैंने आपसे कहा था कि लास्ट में एक ऐसी चीज़ डालेंगे जिससे करेला कड़वा बिल्कुल नहीं लगेगा, तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक चम्मच भर के अमचूर पाउडर। इसे ज़रूर डालिएगा, मिस बिल्कुल मत करिएगा। और इसे डालने के बाद भी मैंने अच्छे से इसे मिला लिया है। तो ये देखिए सारी चीज़ों को डाल के अच्छे से मैंने मिला लिया है और मिला के अब हम इसे ढक देंगे तीन से चार मिनट के लिए एकदम लो फ्लेम पे, ताकि ये करेले अच्छे से पक भी जाएं और मसाले आपस में घुल मिल जाएं। तो देखिए तीन मिनट के बाद मैं खोल के चेक कर लेती हूँ, ये करेला बिल्कुल परफेक्ट तैयार है। अब इसे गर्मा गर्म पूड़ी, पराठे या रोटी के साथ सर्व करिएगा, बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। तो चलिए सर्व कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमने इस करेले को सर्व कर लिया है, आप देख पा रहे होंगे बहुत ही चटपटा बना है। मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा और इस तरीके से करेले एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी हम कोई नई रेसिपी अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन आपके पास जाए और सबसे पहले आप रेसिपी देख पाएँ। बाय बाय दोस्तों एंड टेक केयर।